Hello everyone and welcome to Defense Studies. So today we'll be discussing a very important topic for your CAPF paper 2 preparation, that is police reform. अगर हम प्रीवियस ईयर ट्रेंड देखें क्यों ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो दो टॉपिक मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो कि इसी पैटर्न पे थे। जैसे यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात हुई थी, uniform civil code is the need of the hour, ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ चुका है। एक और मेजर रिफॉर्म हम करने की कोशिश कर रहे थे, that is simultaneous election, that is one nation one election, इस पे बात चली हुई थी, ये भी आपके एग्जाम में आया है। तो ये पूरा जो सिस्टम है जिसमें आप देखोगे जिस, जिस भी किसी मूव से या फिर इनिशिएटिव से बहुत मेजर चेंज आ रहा है आपके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में, आपके एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर में, एग्जीक्यूटिव आप देखोगे एक्शंस में, जो भी चेंजेस आ रहा है बहुत मेजर चेंजेस हैं, वो एक्सपेक्टेड टॉपिक है आपके यूपीएससी के। तो इस हिसाब से पुलिस रिफॉर्म भी जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाल ही में आपने बहुत सारे केसेस सुने होंगे, दिशा एनकाउंटर केस आप बात कर सकते हो, दुबे एनकाउंटर इन यूपी, ठीक है, ये आप बात कर सकते हो, कस्टोडियल डेथ आप बात कर सकते हो, और न्यू दिल्ली में आप क्राइम रेट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है ये आप बात कर सकते हो, जुवेनाइल अब्यूज़ की बात कर सकते हो। तो डिफरेंट डिफरेंट आप देख सकते हो जहाँ पे पुलिस का फेलियर दिखा है, ठीक है, पुलिस ने ढंग से काम नहीं किया है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप कोट कर सकते हो। So again the spotlight again is on the police. तो पुलिस पे सबकी अब नजरें हैं कि पुलिस रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। कई बार पुलिस को एज एन पॉलिटिकल टूल भी यूटिलाइज किया जाता है। बहुत सारी चीज़ें आप देखोगे, problem associated with the police system. पहली प्रॉब्लम आप देखोगे policeman and this politician nexus. So police और पॉलिटिशियन का हमेशा से नेक्सस आपने आपको पता होगा। कई बार जो है पॉलिटिशियन जो है पुलिस को, क्योंकि पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट है, हर एक स्टेट की पुलिस को पॉलिटिशियन अपने ग्रिप में रखना चाहते हैं। तो इसीलिए जो 1861 एक्ट था, आईपी जो आप देखोगे इंडियन पुलिस एक्ट जो है 1861 का, ठीक है, तो उसमें रिफॉर्म नहीं चाहती कोई भी स्टेट। हालांकि जब आप देखोगे, जब नेगोशिएशन टेबल पे जब बैठते हैं सेंटर और स्टेट, हर एक चीज़ जब डिस्कस करते हैं, सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्टिव्स भी आई है रिगार्डिंग द पुलिस रिफॉर्म्स, बहुत सारे आप देखोगे इसमें एक्टिविस्ट भी हैं, इंक्लूडिंग फॉर्मर आईपीएस ऑफिसर, आप उनका नाम ले सकते हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट आईपीएस ऑफिसर थे। You can talk about Julius Ribeiro और प्रकाश सिंह, उनका भी नाम आप ले सकते हो। सो, इन्होंने कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के इतने दरवाजे खटखटाए हैं, फिर भी पुलिस रिफॉर्म नहीं हो पा रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें वेस्टेड इंटरेस्ट है, क्योंकि पुलिस को मिसयूज़ किया जाता है बहुत सारा। आप देखोगे जब विनय बग्गा, क्या नाम था उनका, जो बीजेपी स्पोक्स पर्सन है दिल्ली से, जब पंजाब पुलिस दिल्ली से उनको अरेस्ट करके ले जा रही थी, दैट पर्टिकुलर पर्सन वो स्टॉप्ड इन हरियाणा नियर अम्बाड़ा, ठीक है, वहां पे उसको रोक लिया गया। तो पुलिस को एज एन टूल यूज करती है कौन? Politician, for their own political gain, for their own agenda, इस हिसाब से उसको यूज करती है। तो ये नेक्सस हमेशा रहेगा। अगर हम बात करें स्टेट की, तो स्टेट के अंदर जो पुलिस है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है। बाकी जो सेंट्रल पुलिसेज हैं, central arm police forces, right, CRPF, ITBP, SSB, BSF, Assam rifle, CISF, NSG, they comes under central government. तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स इनको हैंडल करता है, राइट। तो इसके बाद आप देखोगे पॉलिटिशियन और पुलिस का जो नेक्सस है इसको ब्रेक करने के लिए सेकंड एआरसी रिपोर्ट भी लिखी गई। सेकंड एआरसी रिपोर्ट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें गई कि ये नेक्सस को ख़त्म करना चाहिए। दूसरा एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि नेक्सस जो है, ये नेक्सस होने के पीछे एक रीज़न ये भी है क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, ठीक है। तो जो क्रिमिनल एलिमेंट जब पॉलिटिक्स के अंदर आते हैं उनको पता है कि पुलिस को किस हिसाब से मिसयूज़ किया जा सकता है for their own political gain, अगर उनको पावर में रहना है तो। तो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स भी जो है आप देखोगे बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि मिसयूज करता है पुलिस का। Now the overburdened police force, ये भी आप बात कर सकते हो, पुलिस फोर्सेस ओवरबर्डन है। अगर मैं बात करूं in and around 137 police personnel, 137 police personnel per lakh of the population India के अंदर है, लेकिन हम सैंक्शनड स्ट्रेंथ देखें इट इज 181, ये होना चाहिए, sanction strength should be 181, this should be the sanction strength. तो अब देखोगे इसमें आप तो ओवरबर्डन है। दूसरा हम देखेंगे इसके अंदर यूनिफॉर्मिटी इन, इन देखोगे प्रेजेंटेशन भी नहीं है, रिप्रेजेंटेशन, वुमेन रिलेटेड इश्यूज आप देखोगे या फिर स्ट्रेंथ देखोगे वीमेन ऑफिसर्स की या फिर वीमेन पुलिस पर्सनल की इन द स्टेट पुलिस, तो this is only seven percent, seven percent ही वो कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। इससे जो वीमेन रिलेटेड जो क्राइम है वो बढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर वीमेन की प्रेजेंस ज़्यादा होगी तो जो भी विक्टिम होगा they can share their problem with the police officer, women police officer, right. तो ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, स्टेट पुलिस के अंदर बहुत सारी वैकेंसीज हैं। जैसे मैंने आपको बताया पुलिस फोर्सेस ओवरबर्डन है, आठ घंटे की शिफ्ट के बजाय अब इनको पता नहीं कि इनकी ड्यूटी कितने टाइम के, चौबीस घंटे भी हो जाती है, कई बार दो दो दिन तक ये आ, आप देखोगे नाके पे खड़े रहते हैं, पुलिस स्टेशन में अवेलेबल रहते हैं। तो इन इनका जो मेंटल स्टेटस है, इनकी जो आप देखोगे, इनकी जो ये जो जॉब है इतनी फिजिकल डिमांडिंग होने के बावजूद लोग इनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि इन बहुत ही पोलाइटली बिहेव करें, लेकिन the reality is the police force is basically overburden. अगर मैं आपको बात करूं स्टेट फोर्सेस के बाद पास अभी भी 24% वैकेंसी है, मतलब हम देखें तो इन एंड अराउंड 5.5 लाख। तो प्रकाश सिंह कमेटी जो उन्होंने बताया था, दिस उन्होंने ये जो ये आरटीआई लगा के सभी स्टेट से पूछा था कि कितनी वैकेंसी है आपकी स्टेट्स में। तो ओवरऑल देखोगे एक्यूमुलेटिवली तो 5.5 लाख पुलिस शॉर्ट है, ठीक है। उसके बाद आप सेंट्रल फोर्सेस में देखोगे CAPF के अंदर 7% वैकेंसी यहाँ भी है, तो in and around it goes up to eight to nine lakh police personnel shortages में है, राइट।
उसके बाद हम देखते हैं पुलिस अकाउंटेबिलिटी। पुलिस क्या अकाउंटेबल है? बहुत सारे ऐसे केसेस आपने देखे होंगे, कस्टोडियल डेथ, कस्टोडियल रेप, ठीक है, आपने देखा होगा कई बार थर्ड डिग्री उनके ऊपर अप्लाई किया जाता है, तो custodial death and custodial rape, तो इनकी अकाउंटेबिलिटी कौन सेट करेगा, ठीक है। बहुत बार आपने देखा होगा कि वो जो सब इंस्पेक्टर है उन पे रेप के एलिगेशन है, but after a suspension of two three months उनको दोबारा से रीइंस्टेट कर दिया जाता है, तो अकाउंटेबिलिटी नहीं है, राइट। तो अकाउंटेबिलिटी कैसे सेट होगी ये भी हमें देखना पड़ेगा। दूसरा हम देखेंगे पुलिस अकाउंटेबिलिटी के और कौन से केसेस हैं, करप्शंस के केसेस हैं, राइट, बहुत सारे। सीबीआई ने अभी देखा होगा, मुंबई पुलिस का क्लासिकल एग्जाम्पल है, वहाँ तो डीजी जो है, director general of police Mumbai police के, उनके ऊपर भी केस थे। उसके बाद राकेश अस्थाना वाला डायरेक्ट आपको केस यहाँ पे कोट कर सकते हो, ठीक है, राजेश राकेश राजेश है या राकेश अस्थाना, ठीक है, ये वाला केस आप कोट कर सकते हो, राइट। तो ये भी है पुलिस अकाउंटेबिलिटी के ऊपर। तीसरा हम इनएडिक्वेट रिसोर्सेज की बात कर सकते हैं। यहाँ पे कैग रिपोर्ट आप कोट कर सकते हो। कैग क्या बोलता है कि शॉर्टेजेस ऑफ वेपन है इन द फोर्स, और वेपन भी जो है आपके, उनकी क्वालिटी, उनका स्टेटस बहुत अच्छा नहीं है, दे नीड रिप्लेसमेंट बेसिकली। उसके बाद आप देखोगे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इनएडिक्वेट रिसोर्सेज की हम बात करें तो फोरेंसिक लैब इतनी अच्छी नहीं है, एडिक्वेसी नहीं है हमारे पास। आप देखोगे वो टैलेंटेड वर्कफोर्स नहीं है, वो टेक्नोलॉजी नहीं है, वो एक्सपर्टीज़ नहीं है जो फोरेंसिक को इतना अच्छे से जान सके। जितनी अच्छी आपकी फोरेंसिक होगी, इन्वेस्टिगेशन टीम होगी, आप एविडेंस अच्छे से कलेक्ट कर सकोगे, उतना जल्दी ही आप क्या कर सकोगे, उन एक्यूज्ड को फ्रेम कर सकोगे। तो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम भी आपका स्ट्रॉन्ग होगा। तो इनएडिक्वेट रिसोर्सेज पे training of the this people, इन पे हम काम कर सकते हैं। उसके बाद हम देखें क्राइम इन्वेस्टिगेशन में सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन क्या बोलती है, लॉ कमीशन क्या बोलती है। This they keep on saying that कि पुलिस ऑफिसर जो है नेग्लेक्ट करते हैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि अंडरस्टाफ्ड है, ओवरबर्डन है। अब एक एसआई या फिर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो होता है उसके पास सिर्फ एक केस नहीं होता एक टाइम पे। दिल्ली पुलिस में आप देखोगे पूरा ओवरबर्डन है, ठीक है। तो जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आईओ बोलते हैं उसको, तो उसके पास बहुत सारे केसेस होते हैं। तो बहुत सारे केसेस होने के बाद से आप देखोगे तो क्वालिटी ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ होती है, नो डाउट अबाउट इट। तो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन पे फ़र्क पड़ता है क्योंकि स्टाफ जो है ओवरबर्डन है। आप देखोगे, उसके बाद देखोगे आप पुलिस पब्लिक रिलेशन, एक माइंडसेट जो है लोगों का, एक परसेप्शन जो मैनेजमेंट है, ठीक है, नेगेटिव परसेप्शन लोगों की क्रिएट हो चुकी है पुलिस के अगेंस्ट, राइट। बहुत सारे ऐसे देखोगे आपने इंस्टेंसेस देखे हैं करप्शन के, पुलिस जहाँ पे लाठीचार्ज करती है, वायलेंस आप देखोगे, यूज़ ऑफ फोर्स जो है, ये सभी वीडियो क्लिप्स जो है सोशल मीडिया पे अपलोड होती है, जिससे पुलिस की नेगेटिव परसेप्शन बन चुकी है। तो हमें ऐसे अच्छे काम भी शेयर करने चाहिए जिससे हमें दिखे कि पुलिस एक पॉजिटिव परसेप्शन मैनेजमेंट भी हो सके। जैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट केस है केस क्या केस स्टडी है राजेश्वरी, ठीक है, तमिलनाडु के अंदर इन द चेन्नई, जहाँ पे बारिश हो रही थी और एक जो, एक जो सिविलियन है वो अनकॉन्शियस पड़ा हुआ था, तो उन्होंने क्या किया, अपने कंधे पे उठा के she, she took that person to the hospital. तो ये इंपॉर्टेंट पॉजिटिव केस स्टडी भी आप इसमें डाल सकते हो। दूसरा नेगेटिव केस स्टडी आप तूतीकोरिन के अंदर जो कस्टोडियल डेथ थी वो भी आप इसमें कोट कर सकते हो, right. So in this way you can quote all this things. उसके बाद कमीशन ऑन पुलिस रिफॉर्म आई, पुलिस रिफॉर्म के ऊपर क्या क्या कमीशन थे, will talk about national police commission, will talk about supreme court की क्या डायरेक्टिव्स थी, ठीक है, मैलीमत कमेटी ने क्या रिकमेंडेशन दिए थे। Okay, now let's, let's see context क्या दे सकते हैं हम इसके अंदर, what context we can write police reform के अंदर। जैसे हम देखेंगे पार्लियामेंट स्टैंडिंग कमेटी, उन्होंने रिपोर्ट दी है police training modernisation and reforms के ऊपर फरवरी 2022 में, टाइम हो तो आपके पास पढ़ लेना। दूसरा कॉन्टेक्स्ट है government approved the continuation of police modernisation scheme for 5 more years. 2022 तक डेडलाइन थी पुलिस रिफॉर्म करने की। तो पुलिस रिफॉर्म सिर्फ आपका डॉक्ट्रिन में नहीं होता है, पुलिस रिफॉर्म आपका वेपन्स की, वेपन्स भी चेंज होने चाहिए, उनका काम करने का तरीका, इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंजेस, इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज, मतलब, अ, वर्क को सेग्रीगेट करना भी ज़रूरी है, राइट। तो ये सभी आपका पुलिस मॉडर्नाइजेशन के अंदर आता है। दूसरा हम देखते हैं पुलिस, ये देखिए बुलेटिन पॉइंट है, मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं आपको। So police is in state list, yes, तो only state can manage, state police को वही मैनेज कर सकती है, इसमें सेंटर कुछ नहीं कर सकता। लेकिन इसमें, uh, there is a certain, uh, I think, uh, uh, certain thing which is basically pushed by the central government. वो कोशिश कर रहे हैं कि पुलिस को स्टेट लिस्ट से निक-, लिस्ट से निकाल के उसको कंकरेंट लिस्ट में डाल सकते हैं, ठीक है, जिस पे सेंटर और स्टेट दोनों लॉ बना सकें, ओके। और in case of any conflict central law जो है वो प्रिवेल हो सकेगा, right. There is an important thing that is one uniform one nation, ये भी बात आपने सुनी होगी। तो आई थिंक पुलिस रिफॉर्म एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू, मतलब एक, एक एजेंडा बन के आ सकता है पुलिस रिफॉर्म के ऊपर। वन यूनिफॉर्म वन नेशन पे ऊपर बात हो रही है, तो देखते हैं क्या होगा आगे, हाउ थिंग्स अनफोल्ड। और दूसरी चीज़ हम देखें पुलिस से related, that is Indian police act 1861। ये आर्केइक लॉ है, बहुत पुराना है और इसको बार बार टाइम एंड अगेन इसको क्या किया जाता है, मिसयूज किया जाता है। इसमें कॉलोनियल हैंगओवर है, ठीक है, नो डाउट अबाउट इट कि ये उस टाइम पे लोगों को रिप्रेस या फिर उसको सप्रेस करने के लिए बनाया गया था, लेकिन अभी तक इसमें कोई मेजर चेंजेस नहीं हुआ है, अभी तक भी उसको ऐसे ही यूज़ किया गया। तो people friendly, citizen friendly police force ये लॉ होनी चाहिए। Now the data you can quote is 155 policeman per lakh population. Ideal क्या थे मैंने आपको बताया था, 181 should be the ideal, this, ideal ratio होनी चाहिए पुलिसमैन और पॉपुलेशन की। दूसरा हम क्राइम रेट देखते हैं, that is important. Crime rate अगर हम देखें 385.5, that is the national crime rate of India.
आ, अगर हम देखें 385 this is per lakh population, तो इतने क्राइम होते हैं। और सबसे अगर मैं देखूं आ, किस स्टेट के अंदर सबसे ज़्यादा क्राइम रेट है, that could be a Delhi, ठीक है। तो दिल्ली के अंदर आप देखोगे सबसे ज़्यादा क्राइम रेट यहाँ पे मिलेंगे 1586 आउट ऑफ 1 लाख पॉपुलेशन इतना क्राइम रेट है। दूसरा केरला के अंदर, फिर अंडमान निकोबार के अंदर, गुजरात, तमिलनाडु, हरियाणा, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपका आता है। Okay, now see the PSC report. अब यहाँ पे देखोगे पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी रिपोर्ट जो फेब 2022 के अंदर आई थी, उन्होंने ये रिकमेंडेशन दी थी। उन्होंने कहा था कि इंडिपेंडेंट पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी होनी चाहिए, इंश्योर्ड 30% रिजर्वेशन और representation of women in the police forces, separation of investigation from law and order. जैसे मैंने आपको बताया था कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है उसका वर्क जो सेपरेट कर देना चाहिए लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम से। So investigation and law and order की जो है दोनों ऑफिसर्स अलग अलग होने चाहिए। लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए ऑफिसर अलग होने चाहिए, इन्वेस्टिगेशन के लिए अलग होना चाहिए, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन के लिए आपको डिफरेंट एप्टीट्यूड चाहिए, मतलब दिमाग आपको लगाने का टाइम होना चाहिए। नहीं आप बंदोबस्त में ही बिजी हैं और फिर आपको इन्वेस्टिगेशन भी करनी है, तो बहुत हैपहैजार्ड हो जाता है। दूसरा, वर्चुअल ट्रायल होनी चाहिए through video conferencing, concern over slow progress of police reform. ये सभी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी उनकी रिकमेंडेशन है, इन चीज़ों पे हमें देखना चाहिए। पुलिस पर्सनल के अंदर जो डिस्ट्रेस है, स्ट्रेस है और under utilization of funds for modernisation, उनका अच्छे से यूटिलाइज नहीं हो रहा। दूसरा इशू क्या हो सकता है, लेजिस्लेशन। मैंने आपको बताया था कि कॉलोनियल एरा लेजिस्लेशन है 1861 एक्ट, उस टाइम के नीड के हिसाब से बनाया गया था, ठीक है। अभी इसको चेंज करने की ज़रूरत है, लेकिन चेंज नहीं हो रहा है। दूसरा, infrastructure, lack of modernisation, technology adoption. तीसरा, इंस्टीट्यूशनल। इंस्टीट्यूशनल हम हम देखें तो इफेक्टिव अकाउंटेबिलिटी नहीं, जैसे मैंने अकाउंटेबिलिटी की बात की थी आपसे, ओवरबर्डन है, स्ट्रेस्ड है, लैक ऑफ ट्रेनिंग है। एक बार ही ट्रेनिंग होती है पुलिस की। अगर आप देखें कांस्टेबल कांस्टेबलरी लेवल पे जो भर्ती होते हैं, हालांकि ऑन पेपर लिखा गया है कि 3 महीने, 6 महीने या फिर एनुअली इनकी ट्रेनिंग दोबारा से होनी चाहिए, लेकिन नहीं होती है, ठीक है। तो ऑन ग्राउंड ये है और लेकिन डॉक्यूमेंट्स में कुछ और है। नेक्स्ट देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। सोशल नॉन फ्रेंडली पुलिसिंग है। आप कभी भी पुलिसमैन को जब देखते होगे तो आपको ये चीज़ लगती है कि कुछ ना कुछ अभी प्रॉब्लम क्रिएट होने वाली है, डॉक्यूमेंट चेक करेंगे, अननेसेसरी आपको तंग करने वाले हैं, तो ये एक नेगेटिव परसेप्शन जो है ये भी क्रिएट हो चुका है। दूसरा हम देखते हैं lack of access to poor and marginalised, right. Last हम देखेंगे क्या प्रॉब्लम है, फंक्शनल। जैसे आप देखोगे पॉलिटिसाइजेशन है, क्रिमिनल एलिमेंट्स का घुस जाना पुलिस के अंदर भी और पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स के अंदर भी पुलिस का मतलब क्रिमिनल एलिमेंट्स का घुस जाना, जो कि एक्सप्लॉइट करता है किसको, पुलिस को। Okay, lack of quality of investigation, custodial torture, new types of crime, cyber organised crime. क्या इन सभी नए टाइप ऑफ क्राइम से जो प्रेजेंट पुलिस है क्या वो निपट सकती है? क्या उनके पास ट्रेनिंग है, क्या उनके पास एडिक्वेसी है, क्या उनके पास इस तरह के टूल्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है जो न्यू एज क्राइम्स को वो डील कर सके?
ठीक है, तो ये फंक्शनल में आएगा आपका। नाउ इंपॉर्टेंट कमेटी, आप रिकमेंडेशन ना भी इनकी याद रखें तो बस इनका नाम याद रख लेना। नेशनल पुलिस कमीशन 1981 ईयर याद रखना, अ, पद्मना, अ, भाई कमेटी 2000, सोली सोरबजी कमेटी 2006, राइट। मैलीमत कमेटी भी आप कोट कर सकते हो। नाउ द सुप्रीम कोर्ट ने जो सेवन इंपॉर्टेंट डायरेक्टिव्स दिए थे in the Prakash Singh case 2006 के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव्स ये हैं, बहुत इंपॉर्टेंट डायरेक्टिव्स हैं। अभी तक कुछ स्टेट ने कुछ इंप्लीमेंट किए हैं, सभी के सभी इंप्लीमेंट नहीं किए। कुछ स्टेट ने इसमें से एक या दो उठाए हैं, कुछ ने चार पांच उठा लिए, किसी स्टेट ने एक भी इंप्लीमेंट नहीं किया है। सो, बस ये सुप्रीम कोर्ट की जो डायरेक्टिव्स है बहुत इंपॉर्टेंट डायरेक्टिव है, this should be implemented in letter and spirit. Now thing is first establishment of state security commission होनी चाहिए। स्टेट सिक्योरिटी कमीशन होनी चाहिए हर एक स्टेट के अंदर, जो कि अपॉइंटमेंट या फिर हर एक चीज़ को क्या देखेगी, लुक ऑन करेगी। सो स्टेट सिक्योरिटी कमीशन। दूसरा मेरिट बेस्ड अपॉइंटमेंट होनी चाहिए डीजीपी की, कंट्रोवर्शियल नहीं होना चाहिए कि ये प्रेजेंट हम देखें कि सरकार बदल गई है तो डीजीपी भी बदलेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरिट बेस्ड होना चाहिए कि डीजीपी अनबाइज्ड होना चाहिए, कोई पॉलिटिकल इंक्लिनेशन नहीं होनी चाहिए, right. National security committee at centre, minimum two year of tenure for SP and SHO, दो साल का टेन्योर मिनिमम होना चाहिए, that should be permanent, okay. इससे पहले उनकी पोस्टिंग या फिर उनको दूसरी स्टेशन पे ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता, जिससे वो अपने एक्शन ठीक ठाक ले सके, ठीक है। कई बार उनको प्रेशर बनाया जाता है कि प्लीज़ विड्रॉ दिस केस, ठीक है, नेताजी के अगेंस्ट कुछ भी एक्शन मत लीजिए। तो इन हिसाब से जब भी वो एक्शन लेने की कोशिश करते हैं तो उनका ट्रांसफ़र उनके टेबल पे आ जाता है, ओके। बहुत सारे ऐसे केसेस आपने देखे होंगे खाकी में, okay, you have seen the recent documentary at the Netflix, जिसमें अमित लोधा आईपीएस सर के ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्री बनाई गई थी। Now the next thing is separation of investigation from law and order, police establishment board for service matter, मतलब सर्विस रिलेटेड जो भी आपके इशू हैं, जैसे आप देखोगे ट्रांसफ़र टाइम पे नहीं हो रहा, लीव आपको टाइम पे नहीं मिल रही, पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी भी है आपकी, अगर आपकी कांस्टेबलरी कोई कांस्टेबल जो है एसएचओ के खिलाफ कुछ ना कुछ कंप्लेंट करता है तो वो कॉन्फिडेंशियल रहनी चाहिए, कुछ पुलिस, पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी होनी चाहिए जो उसकी मैटर को स्टडी करे, ठीक है। इस तरह की कोई चीज़ है नहीं, उसको एक्सप्लॉइट किया जाता है बार बार जो भी लोअर रैंक पे काम कर रहे होते हैं। नाउ नीति आयोग की क्या इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है? NITI Aayog strategy for new India, इन्होंने बोला कि मॉडल पुलिस एक्ट 2005 इसकी ज़रूरत है, इन्होंने ऐसा कुछ अपनी रिपोर्ट के अंदर दिया था। हमें आउटसोर्स करने की ज़रूरत है non core function, non core function मतलब ऐसे कोई फंक्शन, जैसे आप देखोगे दिल्ली पुलिस के अंदर बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, वहाँ पे आउटसोर्स किया जा रहा है कोई भी टाइप राइटिंग के लिए, ठीक है, कंप्यूटर हैंडल करने के लिए, ठीक है, एफआईआर दर्ज करने के लिए, इन सभी चीज़ों के लिए आउटसोर्स कर सकते हैं आप, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। Encourage more women participation, transparency in transfer and posting, separate cadre for cyber crimes, ठीक है, this should be a cadre, C A R D E R, separate cadre for cyber crimes होना चाहिए। अब इनिशिएटिव क्या ले सकते हैं?
पहला इनिशिएटिव अगर हम देखें, E F I R application Delhi police ने इनिशिएट किया है। आप ऑनलाइन एफ आई आर क्या कर सकते हो, रजिस्टर कर सकते हो। Delhi police 8 hour shift modernisation scheme, ठीक है, 8 आवर शिफ्ट होनी चाहिए, 8 से ऊपर, अ, उनको ज़बरदस्ती पुलिस मतलब शिफ्ट लगाने के लिए मजबूर ना किया जाए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल है दिल्ली पुलिस का, 8 घंटे में उनको वहाँ से रिलीज़ कर दिया जाता है, रिलीव कर दिया जाता है। Okay, now the another thing is automated face recognition system. हम टेक्नोलॉजी का हेल्प ले सकते हैं जिससे एफिशिएंसी आएगी सिस्टम में। केस स्टडी, आप 2 केस स्टडी डाल सकते हैं इसमें, तमिलनाडु पुलिस इंस्पेक्टर राजेश्वरी जो कि पॉजिटिव केस स्टडी है, दूसरा आप लिख सकते हैं तूतीकोरिन के अंदर जो कस्टोडियल डेथ हुई थी, नेगेटिव केस स्टडी में आप डाल सकते हो। वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, smart policing, yes, smart city की बात करते हैं तो स्मार्ट पुलिसिंग भी होनी चाहिए। दूसरे आप केस स्टडी डाल सकते हैं इसमें फॉरेन के, न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क के अंदर या फिर, अ, वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर, they do carry, uh, walkie talkie with them all the time, they do carry, uh, uh, you can say a camera on, on their chest, जिससे रिकॉर्ड हो सके क्या बात थी क्या नहीं बात थी, हर एक चीज़ को रिकॉर्ड कर सकते हैं फॉर द एविडेंस, राइट। तो इससे क्या होगा, लिटिगेशन जो होती है कई, कई बार कोर्ट के अंदर कि पुलिस ने मिसबिहेव किया, पुलिस ने एक्सेसिस की, ज़्यादा मैन हैंडल किया हमें, तो इस तरह की चीज़ों से ना बच सकता है पुलिस डिपार्टमेंट अगर उनके पास रिकॉर्डिंग हो, विजुअल्स हो, ये सभी चीज़ों से। तो smart police can bring efficiency in the system. Okay, they do ask CAPF interview के अंदर वो आपसे पूछते हैं, tell me one efficient way through you can bring efficiency in the administration of this systems. Okay, तो इस हिसाब से आपको चीज़ों को समझना है। Now sensitive, mobile, alert, reliable and techno savvy and trained police force होनी चाहिए। So this is all in this, uh, police reform lecture. एक और important announcement, if anybody of you have a very, uh, low score और had a very low score in 2022 in paper 2, और Paper 2 से उन्हें बहुत डर लगता है, so this is the time, decide कर लीजिए, do not waste your time, last minute पे do not join any, uh, any course, ठीक है। दिस इज द टाइम, अगर आपको कहीं पे भी अच्छा लग रहा है तो please save your time, at least time, attempt, energy सब कुछ सेव करके। अगर आपको ज्वाइन नहीं करना वो भी अच्छी बात है, do not join any coaching, but mind में ये होना चाहिए कि मुझे ज्वाइन नहीं करना, आई कैन डू माई सेल्फ, लेकिन आखिरी टाइम तक, पेपर तक ये रिग्रेट नहीं होना चाहिए if I had join that particular test series या फिर कोर्स तो मेरे अच्छे मार्क्स आ सकते थे 5 या 10, ये रिग्रेट नहीं होना चाहिए बाद में, ठीक है। So in, uh, in this course SAMADHAN में I am not, uh, basically advertising, but लोगों को इससे सच में फ़र्क पड़ा है। लोग जहाँ पे इंट्रोडक्शन या फिर एक एसे नहीं लिख पाते थे, अब फुल लेंथ टेस्ट सीरीज़ लिख रहे हैं, ठीक है। फुल लेंथ टेस्ट सीरीज़ तक उनकी आप देखोगे इतनी उनकी, अ, कैपेबिलिटी इंक्रीज हो चुकी है, writing daily test, attending daily class, ठीक है, ये सभी चीज़ें करने से फ़र्क पड़ता है। उनका एक जो मोमेंटम बना हुआ है इसमें Paper 2 में, ठीक है, तो इनर्शिया उनका टोटली ब्रेक हो चुका है। उनका जो एक इनर्शिया था कि हम क्या लिखें इंट्रोडक्शन में, हम मेन बॉडी में क्या लिखें, मैं लिखूंगा तो कुछ मुझे कैसे जज करेगा, ये सभी चीज़ों से वो बाहर आ चुके हैं, ठीक है। सो a very important announcement again, if anybody want to score 100 plus in paper 2, this is the time you can join this particular course. Otherwise उसके बाद में आपको चांस नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है, इसमें हम बहुत टाइम तक लोगों के साथ जुड़े रहेंगे। We never know second batch कब आएगा। Okay, so this is all in this video. कोई इंपॉर्टेंट आपको, uh, क्वेरी हो, you can contact on, contact on this number, call भी कर सकते हैं, even WhatsApp. So thank you watching the video.